है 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 इस पीन इखिल वाट्स आज हम बात करेंगे साइनस के बारे में कि साइनस की प्रॉब्लम बहुत ही जादा लोगों को है और बहुत है और लगातार उसके विज़े से इस रिजिए में जो है दर भी महसूस होता है इंफलमेशन बहुत जादा मैंसूस होती है उसका वन आप दरीजन यही है क्योंकि जो बैक्टेरियल फंगस है हमारे जो नौस्ट्रिस उसके अंदर वह पन्नपती रहती है जिसकी विज हर इसको कर सकता है इसके लिए हमें सिर्फ और तीन चीजों की जरूत है जलनी ती पॉत वह सेके और तीसरा एक पानी या और स्फिंक्टर जिसको हम चनी कियाते हैं तो हमें करना क्या है कि फस्ट हमें जो गारलिक है उसको अच्छे से चौप कर लेना है और एक भ्गोने मे तक्रिबन 5-10 मिनिट तक एक पानी को काफी हीटिट करना है हमें तक वह उबल जाए फिर उसके बाद वह जो गार्लिक है चौप किया हुआ उसको स्फिंक्टर में डालिए जर्नी में डालिए और उसको पोर कर दीजिए जलनीती पॉट से निकलते होगे और पिर जब वह पॉ नॉस्ट्रिल के अंदर डाले लाइक हो जाए तो आप उसको यूज कीजिए और जलनीती कीजिए दोनों नॉस्ट्रिल से आपको काफी ज्यादा इससे एफेक्ट मिलेगा रिलीफ काफी ज्यादा होगा क्योंकि जो गार्लिक है वह एंटी बैक्टरियल प्रॉपर्टी है में एंटी बैक्टरियल और वो इन चीज़ों को निकालने में काफी ज्यादा हेल्प करेगा आपका म्यूकस नहीं बनेगा तो आप विसी बात है कि आप बहुत ज्यादा अच्छा पील करेंगे आपकी नॉस्ट्रिस खुल जाएंगी फंगस एंटाइपंगस है यह गार्ल के बारे में क्या क्या एक्यूपंचर पॉइंट से जिसकी वज़े से आपको रिलीफ मिले तो इसके जंदर में और भी वीडियो से हमारे चैनल पर आप दिए गए आई लिंक पर बटन पर क्लिक करके आप उनको देख सकते हैं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है आपको इन चीजों से रिलीफ मिलता है जो मैंने कहा है तो आप प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट करना ना भूलें कि आपको कैसा फील हुआ यह रेमिडी को अपना के धन्यवाद